नमस्कार मैं डॉक्टर रश्मी अल्बोत्रा काईटिस्टेफिक नैचरली से एक बार फिर लेकर आई हूँ हेल्दी रेसिपीज जिसका नाम है डॉक्टर रश्मी मिक्सीड्स दोसा इस दोसा को आप अपने ब्रेकफास्ट के मेन्यू में एड़ करें जिसके बहुत फाइड कोड़ी है और जो लोग मुटापे के सिकार है जिनका पलस्ट्रॉल लेवल काफी बढ़ा हुआ है उनके लिए बहुत ही फाइदेमंद है इसमें जो एंग्रीडियंस यूसके हैं उन एंग्रीडियंस में काप्स की मात्रा बिल्कुल भी नहीं है इसलिए डायबिटीस में रिवर्स हो सकती है वेट बढ़ाने के लिए जो इंग्रीडियंट चाहिए लाइक काप्स वह इसमें ना होने से वेट लॉस में भी बहुत मदद करता है तो रोज ब्रेक्फास्ट में आप यह रेसिपी को ट्राय करें और लगभग एक महने तक अगर आप इस प्रकार क रेसिपी अपने डायट में शामिल करते हैं तो डेफिनेटली आपका दो से तीन खिलो बजन आराम से घ्रट सकता है आपका जो एजबी एवन सी है वह भी वन टू पॉइंट नीचे आ सकता है तो हम देखते हैं कि हमें कॉम कॉम से इंग्रेडियंस के जरवत है इस मिक्स द इस फ्लैक सीट्स संफ्लार सीट्स कॉरियंडर को थोड़े स्पाइसेज लगें हमें यहां पर आये देखते हैं पाइसेज के लिए हमें चाहिए अखा धना जीरा हींग नमक आप चाहें तो इसमें जिंजर गार्लिक पेष्ट भी डाल सकते हैं और हमें चाहिए होगा अनियन और साथ में ग्रीन चिली इसका पूरा पेस्ट बनाने के लिए हमें गरम पानी की जरुवत है हाफ कप सबसे पहले हमें एक बोल लेना है इसमें हमें दो थेबल स्पून पंकिन सील्स यह चार दोसा बनाने के लिए काफी होगा और दो चम्मच फ्लैकसेटिस दो चम्मच संफलार सेट्स कि और हमें यह सारे एंग्रिडियंट्स को रोस्ट कर लेना है कड़ाी में पहले और रोस्ट करके ठंडा करके इसको रेफ्रिजिरेट करके ठग देना इसका पाउडर तैयार करना है मैं तो इसमें सारे इंडिडियन डाल देते हूं जैसे अभी इस पाइसे हींग है जीरा है धना है नमक है तो अपने टेस्ट के इसाब से अपने सकते हैं मैंने हाफ आफ टी स्पून सब लिया है साथ में हमें ग्रीन चिली की जर्वत है तो इसमें हम थोड़े ग्रीन चिली भी डाल देते हैं अनियन हम उपर से भी ले सकते और अनियन चाहे तो आप अनियन भी इसमें डाल सकते हैं तो आप ग्रीन चिली और अनियन दोनों साथ में इसमें डाल देंगे अब हमें थोड़े कॉरियंडर चालने हैं तो लगबग 2 टी स्पून अधिक से अधिक कॉरियंडर डाले ताकि यह बहुत टेस्टी बन जाए मैं तो यह पूरा डाल देती हूं और इसको मिला के हमको मिक्सर में पीस लेना है अच्छे से बारिक पीसना है थोड़ा आपको अगर पानी की जरुवत पड़े तो आप पानी भी ले सकते हैं यह हमारा मिक्सर थोड़ा पानी डालके हमने इसको पीस लिया पीसने के बाद इसको लगभर आधा कप पानी मिलाकर अच्छा गरम पानी चाहिए आधा कप पानी लेना है और इसको मिलाकर आपको करीब करीब आधा से एक घंड़ा रग देना है कंसिस्टेंसी ना पतली हो ना गाड़ी हो मिडियम हो जैसे रवा डोसा बनता है सेम वैसे ही जब हम डोसा बना ले लगते हैं न तो यह अपने आप ही फैल जाता है तबे पे और उसकी बुलगुले छोटते हैं तो बस यह हमारा बैटर तयार है इसको हम आधा गंडे के लिए ऐसे ही रख देते हैं आईए हम दोसा बनाएं डोक्तर रश्मीज मिक्स सीट दोसा एक पैन लेना है तबा लेना है उसे ग्यास पर गरम होने के लिए छोड़ना है गरम होने के बाद यह जो बैटर है इसको हमें इस तबे पर डालना है देखिए एक ऐसे बुलबुले छूट रहे है अपने आप यह बुलबुले छूटेंगे और आपको डालते रहना है यह अपने आप स्प्रेड हो जाएगा थोड़ा पतला है इसलिए थोड़ा सा इसमें हम बीच बीच में डालते रहेंगे जो खाली राउंड शेफ देला है तो देखिए कितना क्रिस्पी और यमी बन चुका है यह डोसा हमारा इसको पलटते हैं और यह हमारा डोसा तैयार है अगर थोड़ा बैटर आप ठीक रखेंगे तो यह थोड़ा ठीक भी बनेगा लेकिन हमें तो क्रिस्पी पसंद आता है खाने में द इस दोसे में हम पनीर उपर से डाल सकते हैं पनीर ग्रेटेड लिप्ट धनिया पती और आप एड करें और इसमें तोड़ा सा पावभजी का नहीं या उपर से आप डाल सकते हैं या फिर आप बटर या चीज वर डालएं आप बटर रॉसा चीज दोसा आप ले सकते हैंug डोसा बन गया तयार है já आईए हम मिलके खाते हैं तो लीजिए तयार है डाक्टर रश्मीस मिक्स सीड दोसा मिक्स सीड दोसा तयार है डाक्टर रश्मीस मिक्स सीड दोसा घर पर जरूर ट्राय करें हमें बताए कि कैसा है यह दोसा बहुत ही हेल्दी तो रहे गई लेकिन हमें आपके कॉमेंट्स का इंतजार रहेगा आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए हमेशा हम आपके लिए ऐसे ही रेसिपी लेकर आ सब्सक्राइब करना ना फूले ओके गुद नाइट Take care of yourself. Be safe in home. Thank you so much. Love you all.